सुरत निर्भयान लईने अत्यारे एक प्रेस कांफरेंस चाली रिशामो सामलिया सुरत निर्भयान लईने अत्यारे एक प्रिस्थपाइद करवा माटे तेम छता हजिस्तुदी बालक जे मरनार बालकी छी एनी ओलक थाई नथी एन माटे हवे वधारन प्रियत्नों चालू उचेन बाकी स्टेटों ना डेटा नी पन अत्यारे चकास नी थाई रहेल छे अमने सरकार्षी तरफ थी आ केस जल्दी माटे जल्दी सोदवा माटे पुलिस मादेशे तरफ थी तमाम मदद लेवा माटे सुचना करवा माटी छे जे स्टरड़ी थी लास माडी आवेल छे ते जग्याए कोई संगश्ण निशान जवा माँ आवेल न थी एनी बाजू मा जे क्रिकेट ग्राउंड छे मा राते गईर जे बना लास माडी थे और प्रीविस नाइट मा लगभग 11 वागे सुधी बाल को क्रिकेट रमता था तो त्यां सुधी आ लास नहीं आती आने सवारे कर लगभग साड़ा छे वागे कोई आ लास में जोई छे तो ए मरनार नी ज लास त्या मूखवा मावेल छे राते 11 वागे साड़ा छे दर्म्यान मूखवा मावेल छे एव अत्यारे तपास में जणाई आवे छे जे थी एव लागे छे कि कदाच ए लास बाहर नी होई आने आरूपियों पन बाहर ना होई आने आ गुनाने बाहर अंजाम आपी लास लास नो डिस्पोजल अत्रे करवा मावेल छे तेम छेता आप पूरी से आवाबत ने खुबस गंबीरता थी लई केस नी तपास करेल छे आ केस मा अगर बाहर थी आवेल कोई वाहन मा लावा मावी हो तो ते बाबत ने ध्यान मा राखी ते समय थी हाईवे उपर थी पसार सता तमाम वहानों नी जेछे विगत मेड़ भी ने एव उपर थी पन गुनो शोधवाना प्रयत्में अत्यारे चालू छे आप हूं सूरज शहर पुलीस वती अत्रे जणावा मां मांगू छूं कि आ केस मा वहली मां वले तेके शोधी संडवाइल आरोपी विरुद काईद हाथे काम कर से सने 2070 चालू वर्स से मार्च सुधीमां जेटला केसो टुक सो अने बडात कारना हाता तमाम केसोans और अरोपी और भरोड़ करवा मावल छे सूरथ एक सुरक्षी सहर छे आन सुरथ पुलीस आज शहर ने सुरक्षित राखों माटे जे छे कटिबद छे हूं तमाम नागरिकों ने विनमती करूं छूं के जे आकेस छे आकेस सोधव माटे पुलीस नी मदद करे अनि जे मरनार बाल की छे ए बावते के अपराधी बावते कोई पन माहिती होए तो पुलीस ना नंबर 100 प पर पुलीस नो संपर्क करें पुलीस जेचे आवा तत्तों विरुद सखक मा सखक कारवाई कर शे तारिक 6 अप्रेल को सूरत शेहर में पांडे सरा पुलीस स्टेशन के इलाके में साइं फक्षित के पास जियाव गाउं के रोड की साइड में एक लगवग 11 साल की बच्ची की लाश बरामत की गई पुलीस ने तुरंट एक्सिडेंटल डेथ का केस दाखर करके लाश को पोस्मार्टम के लिए भेजा पोस्मार्टम में यह पाए गया कि बच्ची का गला और मुह दबाकर दम घुटने से उसकी यह हत्या हुई है और उसके उपर जबरदस्ती की गई इस बात के सरूत मिले जिससे पुलीस ने उसी दिन शाम को शाम को छे तारिक को साथ बजे खून और बलातकार और पोक्सों के अलग अलग सेक्शन के अंडर एफायर दर्स करके और इस केस का इन्वेस्टिकेशन पांडे सरा पुलीस इ पुलीस ने तमाम प्रेत्म किये हैं सूरत एवन गुजरात के पिछले कुछ महीनों में गुम हुए तमाम बच्चियों के रेकॉर्ड देखे गए हैं बारा सो पोस्टर शेहर में अलग अलग जगे पे लगा के उसकी फोटो बच्ची की फोटो के साथ लगाए गए हैं और लोगों से मदद मांगी गई है कि इसकी शिनाक में पुलीस की मदद करें पुलीस ने बीस जार रुपए का इनाम भी डिकलेर किया है इस केस की इन्व जगे जहां पर बच्ची की लाश मिली है यह हजीरा पलसाना हाइवे के एक किलोमेटर के अंदर ही है उससे हमें यह लगता है कि हो सकता है कि यह बच्ची भी बाहर की हो और अपरादी भी बाहर की हो और खाली इसकी लाश को यहां पर रख दिया गया है जहां पर लाश जो पोस्टमार्टम करने के 6 से 24 गंटे के अंदर हुई है तो इस बात से ये इस बात को धान में रखी हो सकता है कि ये बाहर की बच्ची हो और पीसी गाड़ी से आई हो हमने उस वक्त हाईवे से जितनी गाड़ियां पास हुई है उन सब के की इंफोर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं हम लोग और उसके ओपर से भी इस केस को डिटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है हम सभी नागरिकों को बताना चाहते हैं कि सूरत पुलीस अपना काम पूरी मुस्तैदी से कर रही है हमारी तरफ से इस केस को खुब गंबीरता से लिया जा रहा है महिना और बच्चों क साथ बत्तिमीजी करने के बाहर आए हैं उन सभी केसे को हमने सॉल्व करके और सभी आरो कियों खिलाफ सक्से सक्त कारवाई की है और इस केस को भी हम जल्दी से जल्दी सॉल्व कर लेंगे और प्राधियों को पकड़के सक्से सक्त कारवाई की जाएगी हम इस केस में को सॉ लिदेन करना चाहते हैं कि अगर इस केसे के बारे में जो बच्跑 पास की शोचना हो तो पुलिस को जल्द से जल्د से बच्चीश चो सौल्ड कर सकते हैं किन राजियों से और संपत किया गया किस तरीपे से किया और कितने बूंट सुगा बस्यों के आइडेंटिफिकेशन की जाए देखिए हर स्टेट का एक रिकॉर्ड होता है ट्रेस दे मिसिंग चिल्डन करके उसमें अभी तक हमने तीन स्टेट के उसमें बहुत सारे डेटा है हजारों की संख्या में हैं तो हम गुजरात के और तीन स्टेट के हमने डेटा सब चेक कर लिए हैं बाकि स्टेट के डेटा चेक किये जा रहे हैं और टीमें हमने इस काम में लगा दी हैं इस केस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इसकी शिनाक्त होना बहुत जरूरी है एक बार पहचान होगी तो case solve करने में हमारी मदद मिलेगी. हमें जो अभी तक हमारे जो informants ने बताया है और बच्ची जो कोई जैसे देखा गया है उसके उपर से वो ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि ये बच्ची उडिसा या बंगाल की हो सकती है. अभी उडिसा की तरफ हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और उसके बाद बंगाल की तरफ या बंगाल देख रहे हैं तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी इसकी शिनाक्त हो जाए और फिर हम आरुपयों पकड़ देखा लिए एक सके ये गुजराती में वो थोड़ी कि अधिकर ना कि मैं कुछ नदी का इसकेश का इन्सकेशन क्रइम बंगाई इसकेस का इन्सकेशन क्राइम ब्रांच का सोग दिया गया है you are you from republic tv? Yes. Okay, you talked to me. Sir are you waiting for the FSL reports for DNA testing to find out if it was actually We have already taken DNA samples, because that is necessary to, you know fix the identity of the deceased and as far as FSL is concerned we will obtain their report as soon as possible. But are you looking at it as a case of ? व कोरिभा कि इस निया गया है कि वच्ची को इतनी बर्बरता से मारा है तीन, आठ दिन तक किया थिए गया है? अभी तक ऐसे कोई सबूत हमको नहीं मिलें कोई ड्रग्स वगरा दिया जाने के लेकिन उसको मारने पीटने के सबूत मिले हैं क्योंकि शहर पे छोटी-छोटी मतलब बहुत सीरिस इंजरी नहीं है पर जैसे छड़ी से बच्चें को मारते हैं इस तरह कि लगबग काफी इसको मारत हैं हमारा मानना है हमें ऐसा लगता है कि इसको वहार से फिर लिया पहला गया उजका चाहिए पहलापे धार जाधी में नहीं डिया लखिए. या रोड के विलकुल साइड में लगी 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 लिया, जाधी में नहीं रखिये जकलून ए 2 विराइल, 15th, what vital leave do we have to have in the land? यह यह अंहीं और वीकुर। हौाँ, you are right. We work on the basis of whatever information we can collect. We have used all methods to collect the information we have put their photographs on their social media we have put up posters of the girl in throughout the city we have put up the posters on the trains going out of Surat we are contacting our informants Surat has a lot of floating population you know it is an industrial town a lot floating population is there people come and go we are in touch with all the, you know, leaders of the different communities which live there. This incident which has taken place, it is close to an area where people from, a lot of states live, people from Odisha, Bengal, UP, Bihar, they live together. We have searched all these places and this girl is not from that, those localities. So we are doing our best to, you know, fix the identity of the child. Sir, are you also looking at the family angle of it because no complaint is matching the missing children. So if the family has not come forward to file the complaint of the family. You are, you are absolutely right. It, in such cases when the, you know, nobody is coming out to complain, it is quite possible that some family member may be involved in this case. So we are looking at that angle also. And in such cases, you know, particularly POCSO cases, in a number of cases, such things happen. Sir, we have even carried out, we have even carried out, from other places, to another place. We are looking at these cases, and we will be looking at this situation. Look, the society is bigger. The society is growing further. First of all, we were thinking that perhaps it will be a girl. It will be a girl, it will be a girl, it will be a girl. It will be a girl or a girl or a girl. Now we think that this will be a child. It will be a child. So we have been thinking, that we have been looking at all the officers. वो और भी social sites पे रखेंगे, और trains में रखेंगे, bus stations पे रखेंगे, तो हम अपनी तरफ से और जो vehicles का data आएगा, शायद उससे हमें lead मिल जाए, तो जांच का दायरा बहुत बढ़ गया है, क्योंकि अभी तक की जांच में यह लग रहा कि लड़की local नहीं है, तो जब जांच क जे रिता पे सांबढ़े हूँ, अत्यारे आ पत्रकार परिशद ने अंदर सूरत पोलिस सरफ थी जाहराद करवा में आवी छे, कि आ जे बाड़की निर्भया कि जेने लईने अत्यारे तपास चाली रही छे, हवे ते कया राज्यनी छे, साउत्य पहला ता मूर्टो सवाल जे लगबग पश्चिम मंगार के उड़ी शानी होई शेके, बीजो सवाल तेना परिवार ने लईने छे के अटली माहिती हो आपवाम आवी हुआ च्छता पन तेनो परिवार जो अजो सुधी सामे न थी आवे हो, तो पछी कई रिते तेना परिवार ने शोधवो कई रित समगर माहिती लाववी, बीजी माहत्वा निवाते पन शे के सूरत मा उजरात बहार ती घणलो को आवी न वसे शे, तो शूध तेर इते कोई ही एंगल होई शेके ते एक सवाल चे